मैं आपके लिए कि नई वीडियो लेकर आगे हoupं यहाँपे मैं टैक से से रेलेटिड बात करता हूं मेरे चैनल अटकि जोन पर आज मैं आपके लिए कि लेके आगे हूं जिसके अंदर मैं आपको बता हूंगा वन्प्लस की तरफ से आने वाली लेटेस्ट अपकमिंग फ्लैक्षिफ लावल सिरीज जिसके अंदर वन प्लस अपने तीन फॉन लॉच करेंगा जिन में से दो फॉन अप्रेल के अंदर लॉच होगे एक फॉन जो बचेगा वो आगे लॉच होगा तो हम इन्हीं तिनों की बात करेंगे इस वीडियो के अंदर लाइस गै अप्रेल के अंदर तारीक सामने आ गई है वन प्लस के ओफिशल की दरब से वन प्लस ने खुद अनौंस कर दी है कि वह 14 अप्रेल पो लॉच हो भी वह सिरीज जिसका नाम हो एक उसके अंदर दो स्मार्टफोन जो 14 अप्रेल को लॉच होगे और उसके साथ कुछ काफी प्लस एट जो बेसिक स्मार्टफोन होगा और एक होगा वन प्लस एट प्रो जो सैमसंग की गलक्सी एस 20 सिरीज को टेकल करने के लिए आएंगे यह स्मार्टफोन तीन कलर के अंदर इंट्रिस्ट्रेटर ग्रोव ग्लेशियर ग्रीन और ओनिक्स ब्लैक कि तीन कलर यह स्मार्टफोन होंगे क्वाल कॉम का छिए फ्लैक श्जिप 5 प्रोशेसर ता इस यह का था उसके साथ दोनों स्मार्टफोन आएगे पावड़ू स्मार्टफोन होंगे क्योंकि ए स्वेख्शिप सिरीज है सैमसंग एस 20 सीरीज को कैच अचक अब करने के लिए हैगी तो तो यह काफी अच्छी बात होगी वन प्लस की तरफ से अब हम इन स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं वन प्लस एट प्रो की 6.78 इंच की सुपर फ्लूइड की एमयले डिस्प्लेई के साथ के साथ यह जोगा आप टू can dhre अजीआ के चुसे तर आपको जए अच्छी तरीके से विजिबल वही तियो फिस्प्लास कर और रिए मैं प्लस एट के लिए sitzen डिस्प्लेट क्वालिफिकेशन आगे हम बात करते हैं इसके इंदर उसका लेटिस्ट वर्जन और जो इस साल लॉंच भी हो जाएगा साथ में एक निया वर्जन और यह क्वार्ट कैमरा एरे सेटप के साथ लॉंच होगा जिसके अंदर आपको 48 मेगापिक्सल 8 मेगापिक्सल और 5 मेगाप के साथ यह लॉंच होगा और जो दूसरा जो होगा वो सोनी आयमेच्स 586 के साथ होगा 3x ऑक्टिकल जूम और 30x डिजिटल जूम के साथ आएगा एक 5 मेगापिक्सल का जो कैमरा होगा वह वह एक कदर का कैमरा होगा तो इस तरह से एक वार्ट कामरा सेटप होगा इसके अं और इसके अंदर आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे 8GB और 128 12GB जो 8GB रेयंट ऑको उसके साथ 128GB वेरियंट और 12GB रेयंट और 256GB का वेरियंट UFS 3.0, 3.0, LPDDRX5 की RAM के सपोर्ट हो जो काफी फास्ट है रीड और राइट स्पीड काफी फास्ट मिल जाएगे आपको और हम कैमरे की बात फिर से करते हैं जिसके अंदर आपको ड्यूल OIS और EIS दोनों को सपोर्ट देखने को मेरेगा बैटर इंप्रूब्मेंट होगी औ यह काफी किलर स्पेक्स के साथ आएगा क्योंकि इनके जो कैमरा की इस बार वन प्लस ने काफी ज़्यादा इंप्रूब करेंगे अपने कैमरा को जो पिछली बार से कंपीट बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और यह आईपी रेटिंग 68 के साथ आएगा और 4500 mAh की बैटरी होगी जिसके अंदर 30 वोट की वायर वायलेस फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट होगा त्री वोट रिवर्स वायलेसिंग चार्जिंग का सपोर्ट होगा यह कुछ इस टाइप का वन प्लस एट प्रोग स्पे प्रोसेसर और स्ट्राइब रेगन 865 वालकॉम का 5G तीनों कलर वेरियंट होगे एज वैल एज जो बन प्लस एट प्रो के अंदर थे और यहां पर आपको डिस्प्ले के अंदर थोड़ा सा कमी देखने को मिलेगी इसके अंदर भी आपको दो वेरियंट देखने को मिलेगे सक्सेसर थी LPDDR4 की जो काफी फास्ट है लेकिन LPDDR5 से भी कम है इसलिए यह वन प्लस एट है और वो वन प्लस एट प्रो यह आपको ट्रिपल कैमरा सेट अप के साथ मेलेगा 48 16 प्लस 2 मेगापिक्सल और 16 मेगापिक्सल की एक सेलफी देखने को मिलेगी जो इसके जो कैमरा स्टाप उसके अभी तक पर डिटेल सामने नहीं यह तीनों जो के मेगापिक्सल सामने आगे और 16 मेगापिक्सल के सेलफी एस वेल एज वन प्लस एट प्रो के अंदर भी देखने को मिलेगी आपको अभी तेखने को नहीं मिलेगी यह इसका इक डाउं ग्रेड है इसके बै रैप चार्जिंग सपोर्ट उसकी आपको टेकनलोजी देखने को मिलेगी तो यह वन प्लस एट सीरीज कुछ इस परकार की थी वन प्लस एट लाइट भी होगा लेकिन वह अप्रेल के अंदर लॉंच नहीं होने जा रहा है वह इसके बाद लॉंच हो सकता है अभी तक कि जो सब्सक्राइब को आगे लोंच होगा इनके दोनों स्मार्टपन के साथ नहीं आ सकता हो तो स्टेट इन फोर्माट अपडेट्स डूए लाइक लैस गो साइन ओफ थैंक्स फोर वाचिंग झाल